हेलो दोस्तों, क्या हालचाल। मेरा नाम है विकास और आज की वीडियो में ना हम बात करने वाले हैं End-to-End Encryption के बारे में। अब End-to-End Encryption अगर आप लोग टेक में थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट लेते हो तो आप लोगों ने डेफिनेटली सुना होगा। इस चीज को E2EE यानी कि शॉर्ट फॉर्म में यही बुलाते हैं। तो अगर आप लोग जानना चाहते हो कि End-to-End Encryption आखिर है क्या, कैसे काम करता है, हम लोगों के लिए क्यों जरूरी है और आखिर इसका इस्तेमाल ही क्यों किया जाता है, तो इस वीडियो में आपके मन में जितने भी सवाल हैं End-to-End Encryption को लेकर के वो सारे मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और फटाफट से आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो देखो, ये जो वर्ड है ना End-to-End Encryption, ये काफी बड़ी-बड़ी टेक कंपनीज लाइक गूगल हो गया, एप्पल हो गया, फेसबुक हो गया, इन जैसी और भी कंपनीज हैं उनके द्वारा इस्तेमाल में लिया जाता है। और ज्यादातर इसको कहां इस्तेमाल करते हैं ये लोग, मैसेजिंग एप्लीकेशन, कम्युनिकेशन वाली वेबसाइट्स, इन सब में इस चीज का इस्तेमाल किया जाता है। तो इससे आप लोगों को एक अंदाजा लग रहा होगा कि ये आपकी बातचीत करने वाली जो भी जगह होती है ना, वहां इस्तेमाल किया जाता है। बट साथ ही एक सवाल ये भी आ रहा होगा कि आखिर इसे इस्तेमाल ही क्यों किया जाता है, ये काम क्या करता है। तो ये काम करता है आपकी बातचीत को सुरक्षित बनाने का। अब मान लो दो लोग हैं जो आपस में बात कर रहे हैं, उनमें से एक मैसेज भेजेगा, दूसरे के पास वो मैसेज आ जाएगा, फिर दूसरा वाला मैसेज भेजेगा, पहले वाले के पास में वो मैसेज आ जाएगा। अब जो लोग मैसेज भेज रहे हैं इसको अगर बीच में कोई तीसरा इंसान पढ़ ले तो वहां पे तो गड़बड़ हो जाएगी। तो इसी चीज को रोकने के लिए कोई तीसरा इंसान उस मैसेज को ना पढ़ सके, End-to-End Encryption को काम में लिया जाता है। और इंक्रिप्शन का मतलब होता है आपने चैटिंग में या फिर अपने ईमेल में जो भी चीज भेजी है उसका वो रूप एकदम बदल देता है। मान लो आप लोगों ने कोई मैसेज लिखा हेलो हाउ आर यू और उसको आप लोग इंक्रिप्ट कर देते हो किसी भी फॉर्म में, तो वो हेलो हाउ आर यू दिखाई नहीं देगा, वो एक अलग सही फॉर्म में आप लोगों को दिखाई देगा, जहां पे आपके अल्फाबेट्स जो कि स्मॉल हो सकते हैं, कैप्स हो सकते हैं, उनको इस्तेमाल में लिया जाए, नंबर्स को इस्तेमाल में लिया जाए, इसके अलावा जो सिंबल्स होते हैं, हैश हो गया, क्वेश्चन मार्क हो गया, एपोस्ट्रोफी हो गया, इनको इस्तेमाल में लिया जाए। तो अजीब सी भाषा में कुछ लिखा रहेगा तो डेफिनेटली उसे आप लोग नहीं पढ़ सकते। तो बस यही काम इंक्रिप्शन करता है। लेकिन इसको करने का ना एक प्रॉपर तरीका होता है, एक एल्गोरिथम बनाया गया होता है किसी भी एप्लीकेशन के द्वारा या फिर किसी भी वेबसाइट के द्वारा जो कि आप लोग यूज करते हो, और वो आपको end to end encryption facility भी प्रोवाइड करती हो। यहां पे बेसिकली एल्गोरिथम के द्वारा दो कीज को इस्तेमाल में लिया जाता है। पहली की होती है पब्लिक की, वो मिलती है जो कि मैसेज को भेजता है। मान लो मैंने अपने किसी दोस्त को मैसेज भेजा तो मेरे पास में जो की रहेगी वो होगी पब्लिक की, और मैसेज जिस दोस्त को मैंने भेजा है उसके पास में वो एल्गोरिथम उस ऐप के अंदर ही एक की जनरेट कर देगा जिसको कहा जाएगा प्राइवेट की। अब ये की किस तरह से काम करती है, मान लो मैंने कोई मैसेज लिखा हेलो हाउ आर यू, तो मेरे पास में जो पब्लिक की होगी उस पब्लिक की का काम ये होगा जैसे ही मैं अपने मैसेज को सेंड करूंगा, सेंड करने से जस्ट पहले मेरे मैसेज को वो इंक्रिप्ट कर देगी, यानी कि एक अजीब से फॉर्म में मेरे मैसेज को कन्वर्ट कर देगी। और इसके बाद में वो मैसेज जाएगा सर्वर पे और सर्वर से होते हुए वो जाएगा रिसीवर के पास में, यानी कि मेरे दोस्त के पास जिसको भी मैंने वो मैसेज भेजा था। और वहां पे जो वो प्राइवेट की होगी, वो प्राइवेट की एकमात्र ऐसी की होगी जो उस पब्लिक की के साथ में मैच करके उस मैसेज को अनलॉक करने का काम करेगी, या फिर कह सकते हैं डिक्रिप्ट करने का काम करेगी। और जैसे ही वो मैसेज अपने सही रिसीवर के पास में पहुंचेगा, वहां पे जो प्राइवेट की होगी वो उस मैसेज के साथ में मैच हो जाएगी और उसको एग्जैक्टली वही मैसेज जो कि मैंने टाइप करके भेजा था अपने स्क्रीन पे दिखाई देगा। अब नेक्स्ट टाइम अगर वो सामने वाला पर्सन यानी कि मेरा दोस्त कोई मैसेज उधर से भेजेगा तो सेम प्रोसेस फिर से फॉलो किया जाएगा। और अब जब मैसेज भेजने वाला मैसेज को भेज पा रहा है, पढ़ने वाला मैसेज को पढ़ भी पा रहा है, बीच में उसको कोई एक्सेस नहीं कर सकता, तो बस यही तो काम था अपने End-to-End encryption का। क्योंकि कई बार कुछ हैकर होते हैं, कुछ फ्रॉड करने वाले लोग, स्कैमर लोग होते हैं, वो हैकिंग वगैरह करके आपके अकाउंट्स को, आपके सर्वर को एक्सेस कर लेते हैं। अब मान लो मैंने मैसेज भेजा, वो मैसेज पहले तो सर्वर पे ही जाएगा और सर्वर पे कोई और पहले से बैठा हुआ है तो वो मेरे मैसेज को उठा करके आराम से पढ़ लेगा कि अच्छा इसके अंदर ये है। मान लो आपने अपने बैंक की डिटेल्स किसी स्पेसिफिक इंसान को भेजी, अपने फैमिली मेंबर को भेजी, तो वहां पे अगर कोई बीच में बैठा हुआ होगा तो वो आपके मैसेज को इजीली पढ़ लेगा। लेकिन जब इंक्रिप्शन लगा हुआ होगा आपके मैसेज पे, आपका मैसेज होगा कुछ सिंपल सा लिखा हुआ, लेकिन वो उसको सिंपल नहीं, बहुत भयंकर तरीके से लिखा हुआ दिखेगा, तो जाहिर सी बात है वो उसको नहीं पढ़ने वाला। वो सिर्फ वही इंसान पढ़ पाएगा जिसके पास में होगी प्राइवेट की, और वो कहां होगी, जिसको आपने मैसेज भेजा है। और हो सकता है आप लोगों के मन में एक सवाल ये भी आ रहा होगा कि क्या वो जो हैकर है अगर वो हैक कर सकता है पूरे के पूरे सर्वर को, तो क्या वो इस मैसेज को डिक्रिप्ट नहीं कर सकता, इस मैसेज को किसी तरह से पढ़ नहीं सकता? तो नहीं पढ़ सकता। क्यों? क्योंकि वो जो एल्गोरिथम नाम की चीज मैंने आपको कुछ देर पहले बताई थी ना, उसका यही काम होता है कि मुश्किल से मुश्किल की जनरेट करे और दो की जनरेट करे, एक भेजने वाले के पास पब्लिक की, एक रिसीव करने वाले के पास में प्राइवेट की। और पब्लिक की के साथ मैच होने के लिए सिर्फ वही प्राइवेट की काम करेगी जो सामने वाले के पास में जनरेट हुई होगी। इसके अलावा आप कोई भी अपने पास से की बना करके उसको एक्सेस नहीं कर सकते। ये कोई घर का ताला नहीं है कि आपने उसके लिए कोई दूसरी चाबी बनवा ली, ये सिस्टम की मदद से किया जाने वाला काम है और काफी कॉम्प्लेक्स चीज होती है। तो आप लोगों को इस बात का जवाब भी मिल गया कि बीच में कोई भी हैकर वगैरह आपके मैसेज को ना पढ़ सके, इसलिए इस End-to-End encryption को इस्तेमाल में लिया जाता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर कोई कंपनी खुद भी, मान लो फेसबुक है, व्हाट्सएप है, Instagram है, अगर वो आपको end to end encryption provide करते हैं तो वो खुद भी आपके भेजे गए मैसेजेस को रीड नहीं कर सकते, सिवाय उस पर्सन के जिसको कि वो भेजे गए थे। और इस चीज को टेक की भाषा में man in the middle attack के नाम से जाना जाता है, यानी कि MIDM। और ये जो इंक्रिप्शन होता है ये सिर्फ आपके टेक्स्ट मैसेजेस पे ही काम नहीं करता, ये आपकी हर एक चीज पे काम कर सकता है, जिसमें टेक्स्ट मैसेज तो हो ही सकते हैं, इसके अलावा आपकी वॉइस कॉल हो सकती है, वीडियो कॉल हो सकती है, कोई वीडियो हो सकती है, फोटोग्राफ हो सकती है, इसके अलावा आपका कोई वॉइस नोट वगैरह हो सकता है। मतलब जितनी भी चीजें आप एक चैट या फिर ईमेल के द्वारा एक दूसरे को भेज सकते हो, सब पे ये End-to-End Encryption काम करता है। और अब मुझे उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद में आपको End-to-End Encryption से रिलेटेड जितने भी सवाल थे उन सबके जवाब मिल चुके होंगे। क्यों इस्तेमाल किया जाता है, कैसे इस्तेमाल किया सकता है, कहां इस्तेमाल किया जा सकता है, इससे होता क्या है, वगैरह वगैरह सब क्लियर हो गया होगा। और अगर आपको ये चीज काफी ज्यादा अच्छी लग रही है सुनने में और आप लोग चाहते हो कि भाई मैं तो अपने जितने भी काम करूंगा End-to-End Encryption पे रहकर ही करूंगा, तो इसके लिए मुझे कुछ ऐप्स बता दो जल्दी से। तो कुछ पॉपुलर एप्लीकेशन आप लोगों को बता देता हूं जो End-to-End Encryption के साथ में काम करती है, जिसमें सबसे पहली एप्लीकेशन है व्हाट्सएप, दूसरे नंबर पर आता है Telegram, Signal, Viber, Zoom, iMessages, Microsoft Teams, Microsoft Outlook, Mega, Google Messages, Facebook Messenger के जो प्राइवेट चैट होती है वो, और इसके अलावा अगर ईमेल की बात करें तो प्रोटॉन मेल भी इस कैटेगरी में आता है। तो अगर आप इंक्रिप्टेड रहना चाहते हो तो इन सर्विसेज को आप लोग अगर चाहो तो इस्तेमाल कर सकते हो। और मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको डेफिनेटली पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ में। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो तो मुझे फॉलो कर सकते हो Instagram पे, वहां पे भी आपको शॉर्ट वीडियो कंटेंट के फॉर्म में काफी सारी अच्छी अच्छी नॉलेज देखने को मिलती रहती है। और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियोस आने वाली हैं वो आपको सबसे पहले मिल पाए, आप उन्हें सबसे पहले देख पाओ। और मैं आपसे मिलता हूं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।